Hello guys, welcome आप लोगों का मेरे चैनल में। तो आज का आपने टाइटल और थंबनेल देख के तो जान ही गए होंगे कि मतलब मैं मोनेटाइजेशन अप्लाई करने से पहले तीन कौन सी मिस्टेक है जो आपको जानना ज़रूरी है। तो गाइस सबसे पहले ये बात कि मतलब जब आप जीमेल अकाउंट क्रिएट करते हो तो उस टाइम आप ईमेल आए मतलब डेट ऑफ बर्थ डालते हो। डेट ऑफ बर्थ जो डालते हो वो कम से कम ऐसा होना चाहिए कि जिस दिन आप अप्लाई कर रहे हो उस दिन कम से कम अट्ठारह साल से ऊपर उसकी एज हो जानी चाहिए। दो हज़ार एक या दो हज़ार दो डालोगे तो मतलब अप्लाई करोगे तो हो जाएगा। अब ये नहीं है कि मतलब कि ईमेल आईडी बनाते टाइम आपने दो हज़ार आठ डाल दिया है, दो हज़ार छः डाल दिया है, उसके बाद आपका डब्ल्यू टी हो गया तो आप अप्लाई करोगे तो वो जो अप्लाई करने वाला पेज होता है फर्स्ट स्टेप वन वो तो डन हो जाएगा, लेकिन जो टू है ना, जैसे उस पर आप मतलब फिल करोगे, सबमिट करना सोचोगे, वो होगा ही नहीं, वो कहीं पेज और ले जाएगा दूसरी दिशा में। तो अप्लाई करने से पहले आप अपने मतलब गूगल में जाकर अपने ईमेल आईडी जो है वहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ देख लें कि मेरा डेट ऑफ बर्थ जो है अट्ठारह साल एज हो गई है या कम है। अभी कल एक लड़के की मैंने देखा था, उसने दो हज़ार पाँच डाल रखा था, जिसकी वजह से वो अप्लाई नहीं हो रहा था। फिर मैंने बताया तो इस तरीके से उसका हुआ। तो आप वहाँ से अपना जाके डेट ऑफ बर्थ चेक कर लेना कि मेरी अट्ठारह साल एज हो चुकी है। दूसरा गलत पॉइंट ये है गाइस, तो बहुत से लोग पूछते हैं क्या Lockdown में Mono होगा। जी हाँ गाइस, आप मेरा रिसेंटली में एक वीडियो आया देख लो, चार दिनों के अंदर मेरा मोनेटाइजेशन हो गया। मैं सोच रहा था Lockdown है, बीस दिन लगेगा, पंद्रह दिन लगेगा कि नहीं होगा, ऐसा कुछ सोच रहा था, लेकिन चार दिनों के अंदर मेरा monetization eneble हो गया और मुझको बहुत खुशी हुई। और तीसरी पॉइंट गाइस ये है कि जब आप अप्लाई कर रहे हो मोनेटाइजेशन के लिए तो मतलब कोई भी वीडियो डिलीट उलीट मत करना, क्योंकि डिलीट करोगे ना तो जो डब्ल्यू टी है मीटर में जो चार हज़ार से वो ज़्यादा होना चाहिए और वो जो डब्ल्यू टी है ना वो कम ज़्यादा होगा। जैसे कि आपने कोई वीडियो डिलीट कर दिया और अंडर रिव्यू में आपका चैनल चला गया, उसके बाद वो डब्ल्यू टी कम हो गया, तो मतलब Mono होने का चांस मतलब बहुत कम रहता है और प्रॉब्लम होती है तभी। और दूसरी बात ये गाइस कि मतलब कि Monetization apply करने से पहले आप चेक कर लेना कोई कॉपीराइट क्लेम हो अगर छोटा मोटा तो स्टेटस का वीडियो या कुछ भी हो तो उसको डिलीट कर देना अच्छा होगा। चैनल को क्लियर कर देना। अगर आपने लाइव कर रखी है तो लाइव का टाइटल जो है थोड़ा मोड़ा चेंज कर देना, सबका एक नहीं होना चाहिए। लाइव का थंबनेल जो है थोड़ा चेंज कर देना। ये सब बातें आप ध्यान रखना। तो मतलब ये सब अप्लाई करने से पहले अगर आप ध्यान दोगे तो आपका हंड्रेड परसेंट Monetization Enable होगा। और दूसरी बात गाइज ये है कि अगर आपकी खुद की वॉइस में सभी वीडियो हैं और आप चाहते हैं कि Lockdown में मैं अप्लाई कर दूं तो मेरा मोनेटाइजेशन होगा या नहीं होगा, पक्का होगा, क्योंकि मेरा ही ऐसा कुछ जब मैं अप्लाई कर दिया बहुत टेंशन था कि होगा या नहीं, लेकिन गाइस तीन दिनों के अंदर हो गया, बहुत खुशी मिली। तो I hope आपको छोटा वीडियो अच्छा लगा। Like, subscribe and comment.